दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल से ऑनलाइन ट्रेन टिकट बुक करना चाहते हैं खुद से, तो उसके लिए आप IRctc एप्लीकेशन के थ्रू जो है कर सकते हैं। आपको IRctc के ऊपर जो है अपना एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है एंड उसके बाद जब चाहे आप अपनी ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं ऑनलाइन। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं कि कैसे आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है IRctc के ऊपर। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है IRctc। आपके सामने IRctc Rail Connect के ऑफिशियल एप्लीकेशन आ जाएगी। आपको सिंपली इसे अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है एंड उसके बाद आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। दोस्तों, यहाँ पे जो है आपको ऊपर लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड दोस्तों यहाँ पे अगर आपने अपना पहले अकाउंट क्रिएट किया हुआ है तो आप लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन अगर आप यहाँ पे फर्स्ट टाइम इस एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको रजिस्टर करना होगा। तो रजिस्टर करने के लिए यहाँ पे आपको रजिस्टर यूज़र के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको यूज़र रजिस्ट्रेशन का फॉर्म देखने को मिल जाएगा। सिंपल आपको इसे फिल करना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। सेकंड ऑप्शन में आपसे पूछी जाएगी आपकी ईमेल आईडी, आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर कर देनी है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा आपका यूज़र नेम, यानी कि जो भी आप अपना यूज़र नेम रखना चाहते हैं तो यहाँ पे वो आपको एंटर करना है, लेकिन आपका यूज़र नेम यहाँ पे यूनिक होना चाहिए, यानी कि पहले से वो यूज़र नेम किसी और का नहीं होना चाहिए। तो सिंपल आपको अपना एक यूज़र नेम यूनिक सा क्रिएट कर लेना है। उसके बाद आपको अपना एक स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड एंटर कर देना है। उसके बाद कंफर्म पासवर्ड में आपको अपना फिर से पासवर्ड एंटर करना है। उसके बाद आपको अपना नेम एंटर करना है। सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम एंटर करना है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको मिडल नेम एंटर करना है जो कि ऑप्शनल है एंड उसके बाद लास्ट नेम। तो हम यहाँ पे अपना नेम एंटर कर लेते हैं। उसके बाद आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको एम एफ टी का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप मेल हैं तो आप एम को सेलेक्ट कर लेंगे, अगर आप फीमेल हैं तो एफ को सेलेक्ट कर लेंगे। ट्रांसजेंडर के लिए आप टी को सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड उसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा नेशनैलिटी का, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इंडिया का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद ऑप्शन है सिक्योरिटी क्वेश्चन का, आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो भी सिक्योरिटी क्वेश्चन आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो फ्यूचर में जो है अगर आप कभी पासवर्ड भूल जाते हैं या फिर आप अपने अकाउंट को रिकवर करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपसे सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो जो भी आंसर आप यहाँ पे सेट करेंगे तो वो आंसर देकर आप अपने अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे कोई भी एक क्वेश्चन को सेट कर लेते हैं एंड सिक्योरिटी आंसर में आपको उस आंसर को टाइप कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे ऑक्यूपेशन का ऑप्शन मिलेगा जो कि ऑप्शनल है, आप इस पर क्लिक करके अपना ऑक्यूपेशन यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। उसके बाद आपको मैरिटल स्टेटस का ऑप्शन नीचे मिलेगा, सिंपल आप इस पर क्लिक करके अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर लीजिए एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने आएगा, यहाँ पे आपको अपना फुल कंप्लीट एड्रेस एंटर करना है और नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा copy residence address to office address. अगर आपका सेम है तो आप इसे यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे एंड उसके बाद नीचे आपको स्ट्रीट का ऑप्शन मिलेगा जो कि ऑप्शनल है। उसके बाद आपका एरिया कौन सा है वो एरिया आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद सेलेक्ट कंट्री के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको अपनी कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है, यानी कि इंडिया। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको अपना पिन कोड एंटर करना है। उसके बाद आपको सिटी के ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपनी सिटी को सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद आपकी स्टेट ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है।
एंड यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है। देन उसके बाद आपको रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो सक्सेसफुली आप यहाँ पे रजिस्टर हो जाएंगे। आपका यूज़र नेम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। एंड उसके बाद जो है यहाँ पे आपको अपने मोबाइल नंबर को एंड ईमेल आईडी को वेरीफाई करना है। अब आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपके सामने साइन इन पेज आ जाएगा। यहाँ पे जो आपने अपना यूज़र नेम रखा है वो यूज़र नेम यहाँ पे आपको एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको कैप्चा कोड देखने को मिलेगा। ये same to same captcha code आपको इस बॉक्स में एंटर करना है और लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा वेरीफाई अकाउंट का, यानी कि आपने जो अपना mobile number and email ID enter की है उसे आपको वेरीफाई करवाना होगा। उसे वेरीफाई करवाने के लिए आपको उस पर एक ओटीपी सेंड करना होगा एंड वो ओटीपी एंटर करके आप यहाँ पे वेरीफाई कर सकते हैं। सिंपल दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। आपको सिंपल ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे भी सेंड ओटीपी का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है तो आपकी ईमेल आईडी पे एक ओटीपी जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पे नीचे बॉक्स में एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको नीचे वेरीफाई यूजर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ओटीपी वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आप साइन इन पेज के ऑप्शन पे आ जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे आपको फिर से लॉगिन करने के लिए अपना user name and password enter करना है और नीचे कैप्चा कोड एंटर करना है और लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और नेक्स्ट पेज पे आपको एंटर पिन का ऑप्शन मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको कोई भी अपना फोर डिजिट का पिन जो है वो एंटर कर लेना है। जो भी आप पिन यहाँ पे एंटर करेंगे दोस्तों फ्यूचर में जब भी आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद जब भी आप यहाँ पे अपनी ट्रेन की टिकट बुक करेंगे उसके लिए पेमेंट करेंगे तो यहाँ पे जो है आपसे पिन पूछा जाता है तो आपको वही पिन एंटर करना है जो कि अभी आप सेट करेंगे। तो फोर डिजिट का आपको यहाँ पे पिन एंटर करना है एंड उसके बाद कंफर्म करना है एंड उसके बाद आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आपका पिन यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। एंड उसके बाद जो है आपको फिर से लॉगिन पेज पे आ जाना है एंड फिर से आप साइन इन पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको अपना यूज़र नेम, पासवर्ड एंड नीचे कैप्चा कोड को एंटर करना है और लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है एंड उसके बाद आपको कुछ सेकंड वेट करना है। सो दोस्तों आप यहाँ पे सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। आपको यहाँ पे अपनी ट्रेन टिकट बुक करने के लिए फर्स्ट ऑप्शन मिल जाता है ट्रेन का, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको बुक टिकट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप अपनी ट्रेन को सर्च कर सकते हैं। आप यहाँ पे फ्रॉम स्टेशन में अपने स्टेशन का नाम एंटर करेंगे एंड उसके बाद जिस स्टेशन पे आप जाना चाहते हैं आपको स्टेशन का नेम एंटर करना है। उसके बाद क्लास में आपको ऑल क्लासेस एंड कोटा में जनरल रहने देना है एंड उसके बाद आप सर्च ट्रेन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपकी ट्रेन यहाँ पे आपके सामने आ जाएगी। एंड उसके बाद जो है किस तरीके से आपको अपनी ट्रेन टिकट बुक करनी है उसका कंप्लीट प्रोसेस हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाले हैं। दोस्तों इस तरीके से आप IRCTC application में अपना अकाउंट क्रिएट करके अपनी ऑनलाइन कोई भी ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं। I hope कि इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस समझ में आ गया होगा, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, हम उसका रिप्लाई आपको जरूर देंगे। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एंड उसी के साथ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.